हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल आपने सब्सक्राइब ने किया तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आलकन को जरूर प्रेस कीजिए जिससे की मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले चलिए ऐसे देखिए मैंने आज यह दिखिए फ्रेंड्स यह में एक ब्लाउस बना रही हूँ है जिसका कि दिखाऊंगे तो यह दिखिए यह मैंने थर्टीन एंद हाफ लेंद ह है ब्लाउस की और इसका शोलडर है फ्रेंड्स recommended का है और यह भी मैंने थर्टीएंड हाफ लि और रेड़ इंची मैंने कटिंग के लिए लिया यह देखे फ्रेंट्स उसके लिए मैं इदर टू एंड हाफ लूँगी यह देखे और लेंथ फ्रेंट्स में एट लूँगी क्योंकि यह मुझे ज्यादा लंबा नहीं चाहिए इसके उपर ही मैं डिजाइन बनाने वाली हू कि इदर से में टू एंड हाफ लूँगी यह देखे अब मैं इसका नेक बनाऊंगी अब मैं नेक बनाऊंगी और इसके उपर में इद इखे फ्रेंट्स यह मैंने ड्रेस करके यह नेक कड़ जाएंगी इखे फ्रेंट्स इस टाइप से कंड़ के सेंटर में सिलाई करते ही इदेखे फ्रेंट्स यह मैंने ब्राइंट कर लिया है अब हम जितके फ्रेंट्स हाफ इंची के करेब इसको कट कर लेना है एक्स्ट्रा जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है फोल्ड करने के लिए ये देखिए इस टाइप से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे ये देखिए इस टाइप से फूल्ड करना है ये रिखिए इस टाइप से फूल्ड करना है और सेंटर में से कट लगा लेंगे ये दिखिए इस टाइप से सेंटर में एक कट लगाएंगे ये दिखिए फ्रेंड्स इसके शोल्डर में भी प्लाउस के नेक के सोल्डर में भी हमें कट लगाना है सेंटर में दोनूं का सेंटर मिला लेंगे कि ये दिख additive से सेंटर मिलाते हुए बिच में एक सिलाई ढालेंगे फ्रेंट्स कैनवास की किनारे किनारे सिलाई ढालेंगे इस तैप से आराम आराम से कैनवास के ऊपर सिलाई नहीं करनी है यह दिख्ख़नित हैं Good पास अटेच हो गई है अब हम कि थोड़ा से मार्जन छोड़ते गए एक पैर का मार्जन छोड़ते गए कट कर लेंगे यह देखिए पूरे नेक को कट करेंगे इसको फोल्ड करेंगे इस टाइप से फोल्ड करने के टाइम फ्रेंट्स लेस लगाएंगे यह रिखें अब दूसरे साइड भी स्लाई लगाएंगे फ्रेंट्स की फ्रेंट्स यह रिखें यह मेरे ड्रॉ हो गया है यह देखिए पूरे में अब हम यह मैंने टू एंड हाफ के कुछ पीस कट की हैं जिससे की मुझे डिजाइन बनाना है यह फ्रेंट्स यह मैंने कट कर लिए हैं अब हमें क्या करना है इसकी पहले में इसका डिजाइन कंप्लीट कर लेती हूं फिर एक साथ अटेच करूंगी तो यह देखिए यह देखिए इस टाइप से बना लेना है सबी को यह देखिए फ्रेंट्स किनारे से किनारे को मिलाना है और फिर इसको मिलाना है इसी टाइप से हम सारे पीस को सिल लेंगे यह मैंने रडी कर लिए है फ्रेंट्स अब हम इसको अटेच करेंगे इस टाइप से अटेच कर लेंगे इस टाइप से लगा रही है द्यान से देखिए फ्रेंट्स में किस टाइप से लगा रही है इस टाइप से किनारा बनाना है यह देखिए मौक जास्ट यह दिखे फ्रेंट्स यह मेरे डिजाइन लगके रेडी हो गया है अब जितना भी एक्स्ट्रा कप्ड़ा है यह देखिए पहले फ्रेंट्स यह प्लेस हम इस सिलाई के उपर लगाएंगे जिससे कि हमारे यह स्लाइट दिखाई ना दे फ्रेंट्स दूसरे साइड भी जाएंगे यह देखिए आप अपने अनुसार लगा सकते हैं फ्रेंट्स मैं गूल्डा नहीं लगाऊंगी क्योंकि उसकी बॉर्डर बहुत बड़ी है इसकी साड़ी की इसलिए पूरे में ज्यादा गूल्डन दिखाई दे रहा है फ्रेंट्स आप चाहें तो यह फ्रेंट्स मेरे सारे मोती लगके रेडी हो गए है अब हम इसकी प्लेटे डालेंगे अब हम इसकी प्लेटे डालेंगे अब हम दूसरे वाली प्लेट डालेंगे तेंगे अब हम देखें अब हम देखें अब हम देखें फ्रेंट्स